दोस्तों जानेंगे इस वीडियो में oflomac suspension के बारे में, सिरप के बारे में जानेंगे भाई किस टाइप का ड्रग होता है, कब दिया जाता है, कितने बड़े बच्चे में चलता है, डोज क्या होती है, कितने दिन तक दे सकते हैं, सब कुछ जानेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। तो दोस्तों oflomac जो आता है एक ब्रांड आता है मैगलोड्स कंपनी का, करीब करीब तीस एम एल की एक छोटी सी शीशी चालीस रुपए के आसपास मिल जाती है। छोटे बच्चों के डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, सेल्फ यूज नहीं करना है। ये जो सिरप है ये छोटा बच्चा होता है वहां दी जाती है, करीब करीब एक साल से बड़ा बच्चा वहां चलती है। कई बार नौ महीने बारह महीने के बच्चों में भी दे सकते हैं डॉक्टर, लेकिन वो देखा जाता है क्यों दे रहे हैं। तो करीब करीब बड़ा बच्चा होता है, एक साल से बड़ा बच्चा होता है, वहां चलती है। एक दोस्तों oflomac सौ एम जी में भी आती है। सौ एम जी जो आती है oflomac, वो थोड़ा बड़ा बच्चा यूज करता है, चार साल का, पांच साल का, सात साल का, आठ साल का, इस तरह से यूज करता है। तो देखिए इसके अंदर आता है ओफ्लोक्सासिन। ओफ्लोक्सासिन एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है, ये वहां काम करती है जहां पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। कई बार बच्चे को इन्फेक्शन हो जाता है तो उस इन्फेक्शन को कम करने के लिए, उसको खत्म करने के लिए डॉक्टर देते हैं। देखिए इन्फेक्शन कई तरह के होते हैं, जैसे कि कोई नाक में हो सकता है, कान में हो सकता है, आंखों में हो सकता है, कोई स्किन इन्फेक्शन हो सकता है, कोई लंग्स के अंदर इन्फेक्शन हो, हो सकता है। तो कई तरह के ये एंटीबायोटिक दवा है, कई तरह के इन्फेक्शन में काम आएगी। जहां पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है वहां ये काम आएगी, फ्लू है, वायरल है, वहां नहीं काम आएगी। लेकिन जो इस सिरप का जो यूज है ये डॉक्टर ज्यादातर वहां प्रिस्क्राइब करेंगे जहां पर बच्चे के आंत में इन्फेक्शन होता है। आंत में इन्फेक्शन होना यानी पेट के अंदर इन्फेक्शन होना। जब, जब दोस्तों बच्चों के आंत के अंदर या पेट के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है तो वहां पर बच्चे को दो तीन सिम्टम होते हैं, जैसे कि बुखार आएगी, या बच्चे के डायरिया हो जाएगा, यानी दस्त लग जाएंगे, या बच्चे को वोमिटिंग बहुत ज़्यादा होगी, वोमिटिंग करेगा बच्चा बार बार में, कुछ खिलाओगे पिलाओगे वोमिटिंग कर देगा। तो ये पता चल जाता है, बच्चे की जीभ देखने के बाद पता चल जाएगा कि इसको इन्फेक्शन है या नहीं। आंखों से भी पता चल जाएगा, आंखें डाउन रहेगी बच्चे की। तो एक दो तीन चीज़ें देख के भी पता चल जाता है बच्चे के आंत में इन्फेक्शन है या नहीं। अगर इन्फेक्शन होगा तो वहां पर ये सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाएगी। पेट के अंदर होने वाले इन्फेक्शन में ओफ्लोक्सासिन सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है, चाहे बड़ा व्यक्ति हो चाहे छोटा बच्चा हो। और ये जो सिरप है ये पेट के अंदर होने वाले इन्फेक्शन में देते हैं। डायरिया हो रहा है बच्चे के, दस्त लग रहे हैं, वोमिटिंग नहीं रुक रही, बच्चे को बुखार नहीं उतर रहा, तो दे सकते हैं। तो बात करें भाई डोज की, तो देखिए इसकी डोज है ना वो कभी भी अपने अकॉर्डिंग मत दीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा दे दोगे तो नुकसान करेगी, कम दो, दे दोगे तो वो काम नहीं करेगी। तो डिपेंड करता है, डॉक्टर के अकॉर्डिंग देना चाहिए सबसे पहली बात। और इसकी जो डोज है ये करीब करीब पाँच एम एल से लेके साढ़े सात एम एल तक दिन में दो बार दी जा सकती है।
जितना भी बॉडी वेट है उसके अकॉर्डिंग देना चाहिए। 15 से 20 एम जी पर किलोग्राम के हिसाब से दी जाती है, थोड़ा ज़्यादा कम भी हो सकता है, डॉक्टर कई बार अपनी प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग भी दे सकते हैं, ठीक है, तो ये भी चेंज हो सकती है। आ जाते हैं भाई कितना दिन लग सकता है बच्चे को ठीक होने में। तो बच्चे को ठीक होने में करीब करीब 2 से 3 दिन लग जाते हैं इसका यूज करने के बाद, ज़्यादा टाइम नहीं लेती सिर्फ बच्चा ठीक हो जाता है, करीब करीब 2 से 3 दिन लग जाते हैं। डॉक्टर भी 3 से 5 दिन ही प्रिस्क्राइब करते हैं, मैक्सिमम 10 दिन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। दवाई आपको कंप्लीट देनी चाहिए, जितना दिन डॉक्टर ने कहा है उतना दिन देनी चाहिए, क्योंकि इन्फेक्शन वापस भी हो सकता है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। इसको देने के बाद कई बार बच्चे को साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि बच्चे को वोमिटिंग हो सकती है, नींद आने में दिक्कत हो सकती है, पेट दर्द हो सकता है, बच्चे को कब्ज बन सकता है, ये थोड़े बहुत साइड इफेक्ट हो सकते हैं। देख लीजिएगा, अगर ज़्यादा हो डॉक्टर को बता सकते हैं। तो दोस्तों संपूर्ण रिव्यू था oflomac suspension के बारे में, ofloxacin syrup के बारे में। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए तहे दिल से आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।